आजकल बे घर होने का डर हर इंसान पर सबको मालु है पर सबकी जवाक हो गई आजकल बे चहीनी रहती है हर दर्बार पर सबको चिंता है पर सबको इज़ट प्यारी भी तो क्या? सरकार यह गाना तो बड़ा अच्छा है टेक्टाउप एक सुना था क्या? ये दियू तो इतनी अच्छी थी और ये शब्दर उसे सामाज नहीं आए अरे रे वे जमूरी ये गाला ना आजकल के मुद्धों पे बनाए चुन मैं तुम्हें समझाते हूँ इनकर नाटा के द्वारा तो महरबान कर्ददान साहे बार मैं हुआ की चहीती मंतारी और ये है मेरी प्यारी सी चोटी सी जमूरी और हम आके ले क्या है एक नुकर नाटाक तो क्या मेरे टोली तयार है आवा तयार है और के मेरा प्यारी सी जमूरी तयार है सरकार मैं तो पेदा ही तयार हुई थी तो नाटक शुरू किया जाए अचल निकल याँ से ये जमीर अब बड़े लोगों ने जब्त कर लिये वो यहाँ पर अपना नया मॉल बना रहे है ये शासक पैसे का खेल खेलते है पर हारते सिरफ हम आम आदमी है शेट मेरी गली गली में पैसे कीट सत्ता है इस गली पे मेरी गली नहीं रही मेरी गली है निकाला जा रहा है मुझे गली से जिनको हाथ पकड़कर मैंने चलना सिखाया था आज उन्हींने मेरा साथ छोड़ दिया एक भर पलट कर भी नहीं देखा और मुझे मेरे परिवार से दूर और मेरे घार से बेगार कर दिया अक्सर उनकी छोड़ी छोटी कलाईयों की दस तके मेरे दर्वाजे पर बुझती है पर वो सपना बस एक सपना बन कर ही रह जाता है क्यों ये दुहिया बदलती नहीं बजूर्बो का दर्ड समझती नहीं जिम्मेदार बनने से डरती रही चर्चाना होती सिवात पर नसता है ये कर जो अपने ही घर से बेगर हो वो बनके रह गया बस एक साहा ये देखो, ये देखो इन दारों के पास एक घर है तो हम बेगर क्यों है? छोड़ी घर प्यार से बनता है दिवारों से नहीं हम सब ही दूसरे का सहारा है वे घर उसने मैसूस किया क्योंकि वो अनाथ था लेकिन ये न समझा वो कि रब का उस पर हात था घर चारदिवार नहीं अपनों का ही साथ था लेकिन ये ना समझा वो की रब का उस पर हाथ था सरकार ये देख के तो दिल में बहुत अर्द हुआ हर इंसान के पास ना एक ऐसी जगा होनी चाहिए जिसको वो अपना घर बोला पाए अरे जमूरी ये तो सही बोली चलो इस बात पर इसका हल देखते हैं हमारे देश में ऐसे लाख हो और लोग है जो जिन्दगी भार उस एक दस्तन की इंतिजार में पड़े रहते हैं हमारा भारत वासी होने का फर्ज है कि हम इन मुश्किरों को जर से मिटाए हाँ, ताकि कोई बेघर ना रहे हमें बच्पन से सिखाया जाता है कि हमें अपने बुजूर्गों का सम्मान करना चाहिए पर आजकल की युवा अपने कंदों से जिम्मेदारी हटाने के लिए अपने ही घर के बुजूर्गों को पोज मान कर अपने से ही दूर कर देते हैं हमारे देश में तो आम आदमी को भी अपने हक के घरों से बहार निकाल दिया जाता है ताकि कुछ मतलबी लोगों की लालची जरूरते पूरी हो सके लेकिन इन सब कठिनाईयों का हमें एक जुठ होकर मुकाबला करना हो इतनी सी हासी इतनी सी खुशी कोई ना हो अकेला यहां चत ये सर पे रहे चल बनाए आशिया